हेलो बच्चों, मैं आपको एक और अपठित गद्यांश दिखा रही हूँ। बुद्धिमान होने के कारण मनुष्य को संसार का योग्यतम प्राणी समझा जाता है। यानी हमारे में दिमाग है, इसलिए हम संसार में सबसे योग्यतम प्राणी हैं। प्रकृति ने पशु पक्षियों को भी कुछ ऐसी योग्यताएँ दी हैं जो हमारे पास नहीं है। आपको जानकर हैरानी होगी कि नेवला, चूहा, सांप, कनखजूरा जैसे प्राणी किसी अगर भूकंप आने से बहुत दिन पहले ही अपने घर को छोड़कर किसी सुरक्षित स्थान पर चले जाते हैं। उनका स्वर भी उस समय जब भूकंप आने वाला होता है, अशुभ घटना होने का हमें संदेश देता है। आश्चर्य तौर पे बदल भी जाता है उनका स्वर। ये जा, इस जानकारी के अनुसार तोते की इसी विशेषता के कारण प्रथम विश्व युद्ध के दौरान पेरिस के एल्फिल टावर में तोते को रखा गया ताकि वह हवाई अमले की पूर्व सूचना दे सके। तो इसी से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन पूछे, मनुष्य का को संसार का योग्यतम प्राणी क्यों पहुंचा कहा जाता है? देखिए आप, पहले मैंने पहली लाइन में ही आंसर आया था हमारे सामने, बुद्धिमान होने के कारण। हो गया ना? जरूरी नहीं है आंसर बीच में हो और एंड में हो, स्टार्टिंग में भी हो सकता है। पशु पक्षियों की किस बात का आभास पा लेते हैं? भूकंप के आने का। कुछ प्राणी कब सुरक्षित स्थान पर चले जाते हैं? जब उन्हें किसी अशुभ घटना यानी भूकंप जैसी घटना के बारे में पता चले। तोते को किस विशेषता के कारण? क्योंकि वो पहले ही जानकारी दे देता है भूकंप आने वाला है, उसकी आवाज़ बदल जाती है, इसलिए उसको अल्फा टावर पे रखा गया था। बुद्धिमान होने के कारण किसे योग्यतम प्राणी समझा जाता है? किसे समझा जाता है? मनुष्य को। क्वेश्चन वैसे भी आ सकता है, क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, आपको दोनों तरीके से आना चाहिए आंसर छांटना। तो ये मैंने आपको एक ही क्वेश्चन को, एक ही आंसर को दो क्वेश्चनों में कैसे पूछ सकती है टीचर, आपको दर्शाया है। तो इसी तरह आप अपठित गद्यांश और भी मेरे इस वीडियो में देख सकते हैं, देखते जाइए और कोशिश कीजिए फुल मार्क्स लाने की।